TYPES of matrices. अब मैट्रिक्स केवल आप ये मान लीजिए कि नंबर्स का अरेंजमेंट है रो और कॉलम में, यानी जैसे आप एक टेबल को देखते हैं और उस टेबल में आपके कॉलम्स होते हैं, ये कॉलम हो गए, इस तरीके से ये रोज हो गए। अगर आप इस तरीके से कुछ फॉर्मेशन कर दें नंबर्स को या फिर आइटम्स को अरेंज कर दें, उसी को हम मैट्रिक्स कहते हैं। मैट्रिक्स, मैट्रिक्स का मतलब यह है रो और कॉलम में या टेबुलर फॉर्म में नंबर का रखना। अब अलग-अलग प्रकार के Matrices हो सकते हैं। मैट्रिक्स का जो प्लूरल होता है यानी बहुवचन होता है वो Matrices है, एक से ज़्यादा मैट्रिक्स Matrices हो गई। रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स का मतलब ये होता है कि ऐसी मैट्रिक्स जिसमें ये रोज जो आप दिख रहे हैं और ये कॉलम्स जो दिख रहे हैं ये बराबर नहीं है। ये जो मैंने बनाया है ये असल में आपका रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है। क्यों? क्योंकि ये जो नंबर ऑफ रोज है उसको हम यहाँ लिखते हैं, मान लीजिए एन हो गए, नंबर ऑफ कॉलम्स एम हो गए, इसको हम ऐसे लिखते हैं और इसे कहते हैं हम मैट्रिक्स का ऑर्डर। और इस ऑर्डर में या फिर डायमेंशन कह सकते हैं इसको। अगर ये एन और एम अलग-अलग हैं, भिन्न हैं, यानी कि रोज, ये रोज और कॉलम्स, नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स अलग-अलग है, तो हम कहेंगे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है। जैसे आप ये देखिएगा, इस मैट्रिक्स में एक, दो रोज हैं और एक, दो और तीन, तीन कॉलम है, यानी इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो टू बाई थ्री है। ये दोनों बराबर नहीं है, इसका मतलब ये रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है। स्क्वायर मैट्रिक्स की जहां तक बात करेंगे, इसमें रो और कॉलम बराबर होते हैं, यानी कि अगर मैं एन और एम कहूं तो एन बराबर एम होगा। यहां एग्जांपल पे देखिए, यहां एक, दो, तीन, तीन रोज हैं और एक, दो, तीन, तीन कॉलम है। इसका मतलब कि ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। स्क्वायर कैसा होता है कि उसके चारों साइड बराबर होते हैं। Diagonal matrix, अब मैट्रिक्स जो होता है वो टेबुलर फॉर्म में है, मतलब आपने इसको इस फॉर्म में रखा हुआ है, रो और कॉलम के फॉर्म में। अब यहां से एक लकीर खींच दीजिए यहां तक, तो इसमें जो जो नंबर आएंगे, यहां पर जो जो नंबर आएंगे उन्हीं को हम Diagonal matrix कहेंगे, राइट। अब देखिए यहां पर इस मैट्रिक्स में पहली चीज तो ये है कि ये स्क्वायर मैट्रिक्स है, तभी तो डायगोनल निकल पाएगी। अगर मैं बताऊं इसका डायगोनल निकालने चला तो ऐसे बनेगा या ऐसे बनेगा, है ना। तो डायगोनल केवल स्क्वायर मैट्रिक्स की बनेगी, ये ध्यान रखिएगा। और Diagonal matrix का मतलब ये होता है कि जो जो नंबर इस डायगोनल में आएंगे, मतलब इस लकीर को खींचने में आएंगे, वो सारे के सारे कुछ नंबर्स होंगे, बाकी सारे जीरो होंगे।
जैसे इसको कैसे लिखेंगे, टू ज़ीरो ज़ीरो, अब यहाँ पर मैं लिखूंगा ज़ीरो, ये फोर हो गया, ये ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो सेवन। तो ये जो डायगोनल हो गई इसी को हम Diagonal matrix कहते हैं, क्योंकि डायगोनल में नंबर है, बाकी सारे ज़ीरो है। स्केलर मैट्रिक्स, स्केलर मैट्रिक्स का मतलब ये होता है कि जो भी डायगोनल में नंबर होंगे वो सेम होंगे। कहने का मतलब जैसे ये डायगोनल है, इसमें टू फोर सेवन अलग अलग है, टू और चार और सात ये बराबर नहीं है, लेकिन यहाँ पर चार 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 ये बराबर है। तो अगर मैं एक और स्केलर मैट्रिक्स आपके सामने बनाऊं तो ये हो सकता है minus ten zero zero zero, यहाँ माइनस टेन ही आएगा, तभी हम इसको स्केलर मैट्रिक्स कहेंगे। क्या हो गया ये, minus ten minus ten minus ten, यानी कि ये आपका स्केलर मैट्रिक्स हो गया। रो मैट्रिक्स, क्योंकि एक मैट्रिक्स रो और कॉलम इसका कॉम्बिनेशन होता है या इसका अरेंजमेंट होता है, तो ये भी तो हो सकता है केवल रो ही हो, एक कॉलम हो ही ना, यानी इस तरीके का मैट्रिक्स जिसमें केवल रो हो, कॉलम मल्टीपल हो सकते हैं, मतलब कॉलम का कोई नंबर नहीं है, कॉलम कितने भी हो सकते हैं, लेकिन रो लेकिन फिक्स हो गई। तो जहां रो हमने फिक्स कर दी, रो केवल एक ही होगी, तो इसे हम रो मैट्रिक्स कहेंगे। और इसी का उल्टा देखिएगा कि अगर हम यहां पर इस तरीके से ऐसे मैट्रिक्स बनाएं जिसमें you number लिखे हो, तो इसमें तो रोज कितनी भी हो सकती है, लेकिन कॉलम हमने फिक्स कर दिया वन, एक ही कॉलम होगा। तो यहाँ देखिएगा ये कॉलम बनाया जिसमें ये दो और तीन नंबर है। तो रो मैट्रिक्स का मतलब केवल एक रो होगी, यानी कि जब हम इसको n इंटू एम लिखेंगे तो यह n हमेशा आपका वन होना चाहिए, और जब कॉलम मैट्रिक्स लिखेंगे n क्रॉस m तो m हमेशा वन होना चाहिए, मतलब कॉलम हमेशा वन होना चाहिए। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मतलब ये होता है कि ऐसा मैट्रिक्स जो स्क्वायर मैट्रिक्स हो और जिस, क्योंकि इसमें डायगोनल के बारे में बात हो रही है, जब डायगोनल के बारे में बात करेंगे तो हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स के बारे में बात करते हैं। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मतलब ये है कि इसके जो डायगोनल में नंबर आ रहे हैं वो सारे वन होंगे। अब इसी का मैं तीन बाय तीन बनाता हूँ, कैसे बनेगा, वन ज़ीरो ज़ीरो, अच्छा ये ऑर्डर है इसका, ये टू बाई टू है, अभी जो मैं बनाने जा रहा हूँ वो थ्री बाई थ्री बना रहा हूँ। तो one zero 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 one zero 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 one, क्या बन गया ये, ये बन गया आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स। Diagonal matrix है, स्केलर मैट्रिक्स भी है, डायगोनल भी है, ये स्केलर भी है, दोनों मैट्रिक्स है, लेकिन क्योंकि इसका डायगोनल में नंबर या स्केलर नंबर वन है, तब इसका नाम स्पेशल मैट्रिक्स हो जाता है, उसे हम कहते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स। क्या कहेंगे, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब आइए जीरो मैट्रिक्स पे। जीरो मैट्रिक्स तो जैसे नाम ही बता रहा है कि सारे के सारे इसमें जो कंटेंट होंगे, जो भी एंट्री होगी वो क्या होगी, सारे जीरो होंगे। तो अगर मैं इसी को, ये टू बाई टू आप मैट्रिक्स देख रहे हैं, इसी को मैं अगर थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स बनाने की कोशिश करूं तो ये बनेगा जीरो जीरो जीरो, सब में जीरो डाल दीजिए, ये आपका जीरो मैट्रिक्स हो गया।
इसमें स्पेशल टाइप के MATRIX हैं जिसे हम अपर ट्रायंगुलर MATRIX कहते हैं और लोअर ट्रायंगुलर MATRIX कहते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि जब भी हम अपर और लोअर के बारे में बात करेंगे तो वो स्क्वायर MATRIX होना चाहिए। और यहाँ बात होगी डायगोनल की, डायगोनल के नीचे क्या नंबर है, डायगोनल के ऊपर क्या नंबर है। अब बहुत ध्यान से देखिए, ये है upper triangular matrix. Upper triangular matrix का मतलब होता है कि जो डायगोनल का अपर पार्ट है, ऊपर वाला पार्ट है, उसमें कुछ नंबर्स हैं, लेकिन लोअर सारा जीरो है। Lower matrix, lower triangular matrix का मतलब है ऐसा स्क्वायर MATRIX जिसमें लोअर पार्ट जो है उसमें कुछ नंबर्स हैं, लेकिन जो अपर पार्ट है वो सारा का सारा जीरो है। तो कैसे लिखेंगे इसको, अपर ट्रायंगुलर MATRIX कैसे करेंगे? यहाँ देखिए ये MATRIX है, मैं, मैं एक और बना देता हूँ। हम क्या करेंगे कि पहले डायगोनल लेंगे, जैसे ये डायगोनल है हमारी, जैसे मैं थ्री बाई थ्री MATRIX बना रहा हूँ तो ये मैंने डायगोनल बना दिया। अब यहाँ पर आप नंबर लिखेंगे, जैसे आपने लिख दिया फाइव सिक्स नाइन, यहाँ पर जीरो आएगा। अभी डायगोनल पे नंबर आ गया, ये क्या नंबर होगा, कुछ भी, जैसे एट माइनस टेन। यहाँ पर आ जाइए आप जीरो जीरो, अभी डायगोनल पे आ गया आप, इसको रख दीजिए माइनस ट्वेंटी। तो ये जो डायगोनल के ऊपर ये बना है ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में आप देखिए सारे नंबर्स हैं, नंबर है ना, इसीलिए ये क्योंकि अपर पार्ट है तो इसको अपर ट्रायंगुलर MATRIX कहेंगे। यहीं पर अगर मैं इसको इस तरीके से परिवर्तित कर दूं कि नीचे वाला डायगोनल, अब फिर से हम डायगोनल बना लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, डायगोनल और डायगोनल के नीचे वाले में नंबर देंगे, जैसे हमने ये दिया minus eight, five, six, two, three, seven, और यहाँ जीरो जीरो जीरो। तो क्या क्या हो गया, ये जो डायगोनल है, नीचे वाला डायगोनल है, इसमें सारे के सारे नंबर्स हैं, जीरो नहीं है कोई भी, और इसमें सारे जीरोस हैं। इसको हम लोअर ट्रायंगुलर MATRIX कहते हैं।